हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Fantasy Jaguars में आप सभी भाइयों का। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे एडिलेड स्ट्राइकर्स और पर्थ स्कॉचर्स के बीच खेले जाने वाले सत्ताईसवें मैच के बारे में, जो कि आप देख पाओगे वेन्यू रहने वाला एडिलेड ओवल स्टेडियम से ये मैच आपको लाइव देखने को मिल जाएगा। दोस्तों पिच रिपोर्ट की बात करें, हाई स्कोरिंग ग्राउंड है, ऑस्ट्रेलिया में सबसे ज़्यादा ड्यू इसी वेन्यू पर आती है। अब देखो जहां ड्यू आएगी आपको पता है वहां पर बॉलिंग करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा और बैट्समैन को वहां पर मदद भी मिलेगा। लास्ट दो मैच में यहाँ 200 प्लस का स्कोर इजीली चेज हुआ है, ठीक है, बहुत बड़ी बात है ऑस्ट्रेलिया के अंदर 200 रन बनना और वो भी चेज हो जाना, ठीक है। और अभी भी आप देखोगे बिग बैश लीग के अंदर एक ट्रेंड चल रहा है, सारे मैच टारगेट चेज के ऊपर हो रहा है, बहुत कम आपको टारगेट डिफेंड देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो जैसा चलता आ रहा है ना वैसे ही टीम बनाओ आप लोग। और देखो आज के मैच में थोड़ा सा पिच चेंज हो सकती है, तो देखते हैं क्या हमें देखने को मिलता है। यहाँ बॉल स्टार्टिंग में स्विंग होती है, फिर बैटिंग करना इजी हो जाता है। उसके बाद में दोस्तों बात करें पेसर्स, तो देखो मस्ट पिक रहने वाले हैं, क्वालिटी स्पिनर यहाँ पर आपके लिए विकेट लेके जा सकते हैं। रिसेंट मैच की बात करें इस वेन्यू के ऊपर आप देख सकते हो, देखो सबसे पहले एक सौ चौरासी पे छः विकेट के 133 रन पर रोक दिया, 150 पे 5 विकेट एक सौ इक्यावन रन पर। लास्ट के दो मैच देखोगे 207 पर दो सौ सात, दो सौ रन बना के 7 विकेट गए, 205 रन बना के 4 विकेट गए। पर यहाँ पर टारगेट इजीली चेज, एक स्कोर बना है बानवे रन पे ऑल आउट, चौरानवे रन पे टारगेट चेज, ठीक है। एक चीज़ और देखो दो दो सौ रन के स्कोर के बाद यहाँ पर एक लो स्कोरिंग मैच करवा दिया। मुझे लगता है कि आज के मैच में भी आपको 170 या 160 के आसपास स्कोर देखने को मिल जाएगा, ऐसा मुझे लगता है। 200 तो नहीं जाने वाला है, ठीक है। दोनों टीमों की एस टू एच में बात करें और ओवल स्टेडियम के अंदर, ठीक है, एडिलेड ओवल के अंदर, तो आप देख सकते हो किस प्रकार का मैच बनाया है। जब भी ये टीमें आपस में खेली है ना एडिलेड ओवल के अंदर, तो किस प्रकार का मैच बनाया है। बाकी इस वेन्यू को आप देखोगे ना दोस्तों, तो ये वेन्यू इस प्रकार का है। देखो बाकी अदर्स आप वेन्यू देखोगे ना वो एकदम पूरे सर्किल के अंदर आता है, पर ये वेन्यू दीर्घवृत्ताकार में है ऐसे, मतलब ये बाउंड्रियाँ बड़ी हैं इसकी पीछे की और आगे की ये छोटी देखने को मिलेंगी। तो जो इस साइड अच्छा खेलना पसंद करता है ना वो आपके लिए इम्पोर्टेंट बनेगा, जैसे क्रिस लिन हो गया, मैथ्यू शॉर्ट, ठीक है। अब देखो एस सी ओ का एक मैच हुआ 133 पे 6 विकेट 115 पे ऑल आउट कर दिया, ठीक है। देखो एक सौ एक सौ चौहत्तर पे फिर स्कॉचर्स को 138 पे ऑल आउट कर दिया इस वेन्यू पे।
पर आप एक चीज़ देखो, कॉमन पॉइंट दोस्तों, एक टीम के पक्के यहाँ ऑल आउट या नो विकेट गिर रहे हैं, ठीक है। जब भी ये दोनों टीम आपस में खेलती है ना तो एक टीम पक्का ऑल आउट हो रही है, ठीक है। आप ये चीज़ देखो, मतलब एक बॉलर्स या तो एडिलेड का आपका इंपॉर्टेंट बनेगा या पर्थ का इंपॉर्टेंट बनेगा। एक बॉलर आपके लिए पक्का इंपॉर्टेंट बनेगा और उसके साथ में एक बैट्समैन। यही कैप्टन वाइस कैप्टन आपको देखने को मिलेगा इनके एच टू एच के मैचों के अंदर। एडिलेड में आप देख सकते हो किस प्रकार से, तो यहाँ से आपको टीम बनाने में काफ़ी आसानी होगी। वेन्यू रिकॉर्ड और पावर प्ले रिकॉर्ड्स में बात करते हैं सबसे पहले, तो पावर प्ले में विकेट देखने को दोस्तों मिल रहे हैं और सामने से गेंदबाज हैं, ठीक है। थोर्टन हो गया, ठीक है, डी पाइने हो गया, अटैकिंग बॉलर हैं दोस्तों। थोर्टन तो पावर प्ले के अंदर ही बॉलिंग डालेगा। अगर आप उसको एज ए प्लेयर ट्राई कर रहे हो तब तो ठीक है, अगर कैप्टन वाइस कैप्टन बना रहे हो तो डेफिनेटली आपको स्कॉचर्स के टॉप ऑर्डर को फ्लॉप करना ही होगा। उधर से बेनड्रोफ, जो रिचर्डसन अटैकिंग बॉलर, बैटिंग सेकंड में भी पावर प्ले में विकेट देखने को मिल रहा है, ठीक है। सीवीसी ट्रेंड्स में हम बात करें, दोनों इनिंग्स के एक ओपनर कैप्टन वाइस कैप्टन देखने को मिला, उसके साथ में फास्टर फर्स्ट इनिंग में मस्ट कैप्टन वाइस कैप्टन इस वेन्यू के ऊपर देखने को मिला है। Right arm faster Adelaide stadium में बात करें, बॉलिंग फर्स्ट में 33 मैचों में 16 के स्ट्राइक रेट से 123 विकेट है, बॉलिंग सेकंड के अंदर 101 विकेट है, 33 मैचों के अंदर स्ट्राइक रेट 17.7 का है, ठीक है। तो राइट आर्म फास्टर आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर विकेट कीपर सेक्शन में स्टेट्स की बात करें, जोश इंग्लिस एच टू एच में आप देखोगे सैंतीस का एवरेज है, वेन्यू पर आप देखोगे अड़तालीस का एवरेज है। एक और लॉजिक की बात आपको बताऊं, ठीक है, तो वो आपको लाइव सेशन में बताऊंगा, ठीक है, आज वो लाइव सेशन लूँगा। एस वाइटमैन की मैं दोस्तों बात करूं तो लास्ट मैच में अच्छे टच में दिखाई दिए थे पर्थ के अंदर, ठीक है। बाकी वेन्यू पर आप देखोगे तो कुछ उतना खास है नहीं इस वेन्यू के ऊपर इनका। तो शॉर्टली समरी में Josh Inglis wicket keeper section में सेफ पिक है, ठीक है, नंबर चार पर बैटिंग भी करेगा और विकेट कीपर कीपिंग भी करता है, तो दोनों से आपको पॉइंट देके जा सकता है। एस वाइटमैन की बात करें, अच्छा रिकॉर्ड नहीं है। उसके बाद में दोस्तों बात करते हैं बैटिंग सेक्शन में, तो जैक करावली की बात करें दोस्तों, एच टू एच में दो मैच चौंसठ रन, वेन्यू पर एक मैच चौवन रन, ठीक है, वेन्यू पर अच्छा खेला, एक मैच ही खेला उसमें पचास रन का पारी खेला, ठीक है। एल इवेंस की दोस्तों बात करें, लास्ट मैच के हीरो थे, ठीक है, और आपके भाई का प्रिडिक्शन भी था, ठीक है, और स्मॉल लीग में भी लेके दिया तो वन साइडेड जिताया। एच टू एच में आपको बात करें दो मैचों में 124 रन, वेन्यू पर देखोगे एक मैच उनचालीस रन, ठीक है। बाकी जहां पर ये बैटिंग करने आता है ना वहां पर पावर प्ले पावर प्ले शोज इनका लग चालू होता है, ठीक है, जिसके अंदर दो ही फील्डर बाहर रहते हैं, ठीक है, तो उस कंडीशन में आपके लिए इंपॉर्टेंट बन सकता है।
क्रिस लिन की दोस्तों बात करें एस टू एच के अंदर 19 मैच 42 का एवरेज है, 17 मैचों में 33 का एवरेज इस वेन्यू पर है। तो दोनों ही साइड से खेलना पसंद करते हैं दोस्तों। लास्ट मैच में भी अच्छे टच में दिखाई दिए थे। एडम होस एस टू एच में 20 का एवरेज है, वेन्यू पर सैंतालीस का एवरेज है। थॉमस किल्ली की दोस्तों बात करें, नीचे बैटिंग करने आता है, पर ग्रैंड लीग के अंदर आप लोग ट्राई कर लेना, ठीक है। मान लीजिए एडम होस और क्रिस लिन दोनों जल्दी आउट हो जाए, ये थोड़े बहुत रन बना दे लास्ट में आके, ठीक है, लंबी पारी के लिए। पाँच मैचों में एवरेज उन्नीस का छियानवे रन की पारी खेला। मैंने लास्ट मैच में भी इसको ट्राई किया था, सैंतालीस पॉइंट देखे गया था, ये ड्रीम टीम में देखने को मिला था। शॉर्टली समरी में आप देखोगे Zak Crawley must pick Chris Lynn, ठीक है। Top risky Adam Hose, very good record Adelaide Oval Stadium, but इसको जो भी जब भी पिक करता हूँ ये परफॉर्म करता ही नहीं है, ठीक है। तो आज भी इसको पिक नहीं करने वाला, तो इसका मतलब इसका परफॉर्मेंस आएगा, इसका मतलब आप तो जीत जाओगे। ऑलराउंडर सेक्शन में स्टेट्स की बात कर लेते हैं। एरोन हार्डी सेफ विकल्प है दोस्तों वेन्यू पर और एस्ट्रोच में बिल्कुल भी खास नहीं है, ठीक है, बाकी सेफ चॉइस है। एस्टन एगर की दोस्तों बात करें, एस टू एच में आप देखोगे मतलब एक विकेट एट लास्ट निकाल लेते हैं, ठीक है। वेन्यू पर भी आप देखोगे एक विकेट निकाल रहे हैं, पर इतना ये नहीं है कि कैप्टन वाइस कैप्टन देखने को मिल जाएंगे। डी शॉट बाई एवरेज बहुत ही शानदार है इस वेन्यू के ऊपर, ठीक है, खेलना पसंद करते हैं। एस टू एच में भी अच्छा रिकॉर्ड है। अगर ये प्लेयर टिक गया ना दोस्तों तो फिर अच्छा खासा पॉइंट आपको देके जा सकता है, ठीक है। मैथ्यू शॉर्ट बॉलिंग करेगा तो इम्पोर्टेंट है, बाकी वेन्यू पर आप देखोगे अच्छा रिकॉर्ड है, ठीक है। तो एक शॉट तो डेफिनेटली जल्दी आउट होगा यहाँ से, मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है। अब वो कौन सा होगा ये देखना होगा। Jamie Overton Big Bash League के अंदर बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस अभी तक कर रहे हैं, ठीक है। तो बॉलिंग फर्स्ट में ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाएंगे। जेम्स बेजली की दोस्तों बात करें एस टू एच में पाँच मैच दो विकेट, वेन्यू पर चार मैच पाँच विकेट है। शॉर्टी समरी में Aaron Hardie, Matthew Short, D'Arcy Short, Jamie Overton, चारों का सिलेक्शन परसेंटेज बहुत हाई है। टॉप डिफरेंशियल एस्टन अगर जीएल में रोटेट कर लेना। मैथ्यू शॉर्ट देखो इंकंसिस्टेंट प्लेयर है, पर्थ की बट बॉलिंग <coughs> तो स्मॉल लीग में ड्रॉप नहीं कर सकते हैं इसको, और ये लगातार परफॉर्मेंस दे रहा है दोस्तों, बैटिंग से नहीं कभी तो कभी बॉलिंग से भी। डीआरसी शॉट अच्छा रिकॉर्ड है एडिलेड ओवल में, बट देखने होगा कि ये पर्थ के बॉलर्स को कैसे हैंडल करता है। Aaron Hardie not a good record, but batting second में आपके लिए मस्ट पिक रहेगा। जेम्स बेजली की बात करें, लास्ट दो मैच से यहाँ बहुत मार पड़ रही है इसको, सो आज इसके ओवरकट हो सकते हैं।
बॉलिंग सेक्शन में स्टेट्स की बात करें, जो रिचर्डसन पता नहीं कैसे बॉलिंग कर रहा है दोस्तों, इतना खास देखने को नहीं मिला। वेन्यू पर देखो चार मैचों में नौ विकेट है, स्ट्राइक रेट दस पॉइंट सात का है। जेस बेंड्रोप की दोस्तों बात करें, तेरह मैचों में स्ट्राइक रेट अठारह पॉइंट एक का, पंद्रह विकेट निकाले हैं। वेन्यू पर पाँच मैच आठ मैच पाँच विकेट है। एंड्रो टाई एस टू एच में चौदह मैच अट्ठारह विकेट, वेन्यू पर आठ मैच नौ विकेट। लेंस मॉरिस की दोस्तों बात करें, चार मैचों में एस टू एच में आठ विकेट है, वेन्यू पर तीन मैचों में तीन विकेट। हेनरी थॉर्टन की दोस्तों बात करें, एस टू एच में तीन मैच छः विकेट है और वेन्यू पर आप देखोगे सात मैचों में पंद्रह विकेट है। डेविड फाइने सॉरी डेविड फाइने की दोस्तों बात करें, एस टू एच में कोई विकेट नहीं है, पर वेन्यू पर दो मैच पाँच विकेट है, स्ट्राइक रेट अट्ठारह पॉइंट आठ पॉइंट चार का है, तो रिकॉर्ड बहुत शानदार है। बॉलिंग फर्स्ट में इंपॉर्टेंट बनेंगे आपके लिए। एस टू एच में आप देखोगे बारह मैच सात विकेट, ये इसका रिकॉर्ड इतना कुछ खास नहीं है दोस्तों, इग्नोर करो, बिल्कुल भी परफॉर्मेंस नहीं दिया अभी तक, ठीक है। पर्थ जैसे पिच के ऊपर परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिला, तो यहाँ पर चांसेस बहुत कम है इसके। अब इसको फाव में विकेट फेंक जाए तो वो एक बात अलग है, बाकी इसकी बॉलिंग देखिए कुछ इतना खास देखने को नहीं मिला। शॉर्टलिस्ट समरी में जो Richardson, Andrew Tye, Henry Thornton, Behrendorff, Lance Morris. D फाइने के लिए हम बात करें दोस्तों, बॉलिंग फर्स्ट में डिफरेंशियल टॉप पिक हो सकता है स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के लिए। जैसन बेंड्रोफ का डिसेंट परफॉर्मेंस है एडिलेड में, बट रिसेंट परफॉर्मेंस ठीक है, लेट्स सी क्या परफॉर्मेंस करता है। जो रिचर्डसन एज थॉर्टन टॉप दो बेस्ट परफॉर्मेंस है एडिलेड ओवल में, but Thornton, Andrew Tye. Zak Crawley top grand league captain vice captain, वो भी रिस्की है, ठीक है, ट्राई कर लेना दो से तीन टीमों में, ठीक है। बाकी मिलते हैं लाइव सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।